Hey guys, welcome back to my channel. Friend, आज मैं आपके साथ गुजराती स्टाइल साड़ी ड्रेप करने वाली हूँ, जिसके लिए मैंने सॉफ्ट सिल्क फैब्रिक की साड़ी ली है, जिस पे हैवी जरी का बॉर्डर है। साड़ी का जो बॉर्डर है काफ़ी हैवी है। साड़ी को हम नॉर्मली जैसे हम टक करते हैं उसी तरह से टक करना है। फर्स्ट राउंड हमारा नॉर्मली साड़ी जैसे हम पहनते हैं उसी तरह से टक करना है, टाइट करके। आप साड़ी पहनने से पहले अपनी हील ज़रूर पहनें, जिससे आपकी जो साड़ी की लेंथ है वो मतलब आपको पता रहेगी कि आपको कितनी रखनी है। साड़ी पहनने के बाद आप कोई हील पहनते हो तो आपकी साड़ी काफ़ी ऊंची हो जाती है, तो वो लुक अच्छा नहीं लगता है। तो आप जब भी साड़ी ड्रेप करें उससे पहले अपनी हील ज़रूर पहन लें। इसके बाद हमें अपना पल्लू मेज़र करना है। जो हम नॉर्मल साड़ी पहनते हैं उसमें हमारा जो पल्ला होता है वो लेफ़्ट हैंड साइड होता है, बट यहाँ पे हमें अपने राइट हैंड साइड पल्लू को रखना है। ये मैंने पीछे से ला के अपने राइट हैंड साइड पल्लू को रख लिया है और हमें मेज़र कर लेना है कि हमें जो पल्लू की फ्रंट में कितनी लेंथ रखनी है वो मेज़र करना है। Then उसके बाद आप फ्रंट प्लीट्स बनाएंगे। मैं यहाँ पे बहुत ही छोटी-छोटी प्लीट्स बनाऊंगी because ये सॉफ्ट सिल्क फैब्रिक की साड़ी है, तो इसमें प्लीट्स बहुत ही आसानी से बन जा रही थी। तो मैंने इसे छोटी-छोटी प्लीट्स इसमें रेडी की हैं। बहुत ही आसानी से फ्रंट प्लीट बन जाती हैं। अगर आप मेरा वीडियो ध्यान से देखेंगे तो आप बहुत ही आसानी से ये साड़ी ड्रेप कर पाएंगे। नॉर्मली जो हम साड़ी पहनते हैं उसमें हमारी जो प्लीट्स होती है वो लेफ़्ट हैंड साइड को होती है, उसका जो फेस होता है मतलब वो लेफ़्ट हैंड साइड होता है। बट जो Gujarati Saree Drape करते हैं उसमें आपको जो अपनी प्लीट्स का जो फेस है वो राइट हैंड साइड करना है। आपको वीडियो में दिख रहा होगा। और अच्छे से गैदर करके अपनी सारी प्लीट्स को टक कर लेना है। प्लीट्स को सिक्योर करने के लिए आप यहाँ पे पिन ज़रूर यूज़ करिएगा। अगर आप कोई हैवी बॉर्डर की साड़ी पहन रहे हैं, आप हैवी पहन रहे हैं या लाइट वेटेड पहन रहे हैं, आप पिन प्लीट्स में ज़रूर लगाइए, जिससे आपकी जो प्लीट्स है वो कभी भी निकलेंगी नहीं और आप कंफर्टेबल होके चल पाएंगे। तो मैं मोस्टली हैवी साड़ियों में ही लगाती हूँ because मुझे साड़ी पहनने में बहुत प्रॉब्लम नहीं होती है। सो, अब हम अपनी शोल्डर प्लीट्स बनाएंगे। शोल्डर प्लीट्स मैं उतनी ही चौड़ी रखूँगी जितना मेरी साड़ी का बॉर्डर है, उससे ज़्यादा चौड़ा मैं नहीं रखूँगी because जो बॉर्डर है सिर्फ वो दिखेगा तो काफ़ी अच्छा लुक आएगा। तो इस तरह से मैं एक नीचे हाथ लगा के फैब्रिक पकड़ के ऊपर से उसे पकड़ के प्लीट्स बना रही हूँ। मुझे इस तरह से प्लीट्स बनाने में बहुत ही आसानी होती है। इस तरह के हैवी बॉर्डर वाली साड़ी में मैं मोस्टली ऐसे ही प्लीट्स रेडी करती हूँ। आप भी ट्राई करिएगा, बहुत ही आसानी से वन टाइम में आपकी शोल्डर प्लीट्स रेडी हो जाएगी। तो मेरी ये प्लीट्स रेडी हो गई हैं। आप शोल्डर पे लगाने से पहले पल्लू पे अगर पिन लगा लेंगे तो आपकी जो प्लीट्स हैं वो खुलेंगी नहीं, because sari के साथ पूरी प्लीट्स लगाने में मतलब थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि साड़ी वहाँ पे फैब्रिक जो होता है काफ़ी सारा इकट्ठा हो जाता है। तो मैं पहले ही उसमें एक पिन यूज़ कर लेती हूँ जिससे मेरी प्लेट्स सिक्योर हो जाती हैं। फिर मैं आसानी से अपना मतलब मेज़र करती हूँ कि मुझे कितना ऊपर रखना है, कितना नीचे रखना है। उसके बाद आप उस पिन को खोल सकते हैं। ये मैंने एक बॉर्डर का कोना पकड़ के पीछे टक कर लिया है। और ये गुजराती ड्रेप मुझे बहुत ही अच्छी लगती है। इस तरह की साड़ी स्टाइल मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगती है। सो इस तरह से आपको Gujarati Saree Drape करनी है। यहाँ पे मैं अपनी प्लेट सिक्योर करने के लिए पिन यूज़ कर रही हूँ। जैसा मैंने आपको बताया कि जो भी हैवी साड़ी होती है मैं वहाँ पे पिन ज़रूर यूज़ करती हूँ, because उससे मेरी साड़ी खुलने का डर बिल्कुल नहीं रहता है, because इसका बॉर्डर जो है काफ़ी ज़्यादा हैवी है। तो अब मेरी साड़ी परफेक्टली ड्रेप हो गई है और बहुत ही आसानी से ये साड़ी ड्रेप हो जाती हैं। तो अगर आपको मेरा ये लुक अच्छा लगा तो आप भी किसी शादी फंक्शन में इस तरह का लुक ले सकते हैं। एक सिंपल सी साड़ी को बहुत ही प्यारा सा लुक दे सकते हैं और इस तरह की साड़ी में सर पे पल्ला डालना भी बहुत ही आसान होता है। पल्ला डालने की मैंने एक वीडियो आपके साथ शेयर की है जिससे आपका पल्ला बिल्कुल भी सर से नहीं हिलेगा, वो वाला वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। सो ये है मेरा फाइनल लुक। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.